Hello dear student, warm welcome इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है जय अकेडमी। ये बहुत एनर्जेटिक प्लेटफॉर्म है जहां पर आपके सपनों के लिए हम लोग भी मेहनत कर रहे हैं ताकि आप लोग जो गोल, जो टारगेट आपने सेट किया है वहां तक आप इजी वे से पहुंच सको। तो जय सर और उनकी टीम के द्वारा हर एक चीज़ आप तक पहुंचाई जा रही है, तो आप लोगों को भी मेहनत करनी चाहिए। तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं जियोग्राफिकल कंडीशंस जो इंडिया की हैं, उसको हम लोग पढ़ेंगे। उससे पहले हमने हिस्ट्री के बारे में जाना और हिस्ट्री के बारे में बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी और सारी चीज़ें आपको और भी अगर आपको देखना है तो आपको वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पर आपको और भी चीज़ें मिल जाएगी। और अगर आपके मन में कोई भी क्वेरीज हैं, आपके कुछ पूछना है तो आप लोगों को कॉन्टैक्ट नंबर दे रखें, अगर नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर आप मैसेज छोड़ दीजिएगा, आपको रिप्लाई भी मिल जाएगा। सो, आज क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अब बात करेंगे कि इंडिया की कंडीशन क्या है जियोग्राफिकल। देखिए, आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है जितना आपको पढ़ा रहे हैं, क्योंकि ये जो 20 नंबर का मार्जिन है ये आप लोग के लिए हेल्प करेगा, बट उसके लिए अपना ज़्यादा ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करना है। जहाँ जहाँ मैं बता रहा हूँ वहाँ पर ही आपको काफ़ी क्वेश्चंस मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत गहरा समंदर है। बिल्कुल आपको स्विमिंग करना आता होगा, लेकिन समंदर बहुत गहरा है, वहाँ पर जाकर वापस आने में टाइम बहुत लग जाएगा। इससे अच्छा अगर आपकी ज़रूरत सिर्फ आ, एक बाल्टी से हो सकती है तो आप कहीं से भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं कि समंदर में जाकर ही ऐसा करना है, राइट। सो तो उसी अकॉर्डिंग हम लोगों को पढ़ना है। तो यहाँ पर बताया गया है कि India is the seventh largest country in the world in terms of area, यानी कि एरिया के अकॉर्डिंग ध्यान रखना कि सेवंथ लार्जेस्ट कंट्री है इंडिया वर्ल्ड में। तो भारत क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का सातवां बड़ा देश है, ये सबको पता है, इतना इजी नहीं पूछा जाएगा। लेकिन ये कहां पर स्थित है? ये लोकेटेड है उत्तरी गोलार्ध, यानी कि हेमिस्फीयर कौन सा? Northern hemisphere. अब हेमिस्फीयर क्या होता है, आपको थोड़ी सी हल्की सी उसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन दे देता हूं। चलिए, ये जो है अपनी गोल गोल अर्थ है। अब इस अर्थ पे क्या होता है कि इसको समझने के लिए हमने इसको पार्ट के हिसाब से डिवाइड किया है। जैसे ये नॉर्थ पार्ट है, ये साउथ पार्ट है, है ना। और हमेशा हर चीज़ आपने कभी गौर किया होगा, साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपने चुंबक को देखा होगा, राइट। मैग्नेट क्या करती है? नॉर्थ एंड साउथ को इंडिकेट करती है, राइट। तो इसको ज़्यादा हम लोग प्रेफर करते हैं क्योंकि काफ़ी एरिया हम लोगों को नॉर्थ एंड साउथ में ही देखने को मिलता है। ईस्ट एंड वेस्ट का तो हम लोग बाद में सोचते हैं, क्योंकि ये जो एरिया एग्जैक्टली फिक्स जगह पे ही लोकेट है, राइट। चलिए, तो यहाँ पर होगा नॉर्थन पोल और ये होगा साउथर्न पोल। अब उसी के अकॉर्डिंग हमने क्या किया, काफ़ी कुछ जो ज्योग्राफी को अच्छे से समझते थे उन लोगों ने क्या किया, एक बीच में से समझने के लिए एक लाइन बना दी, अब इस लाइन से क्या होगा, उनको ये पता चलेगा इस लाइन से ऊपर वाले नॉर्थन वाले होंगे, इसके नीचे वाले साउथर्न वाले होंगे, राइट। तो ऊपर वाला नॉर्थन और नीचे वाला साउथर्न वाला होगा। इस वजह से क्या होगा, हम किसी जगह को अच्छे से लोकेट कर पाएंगे, यानी कि उस जगह को समझ पाएंगे कि यह एग्जैक्ट किस जगह पर है। तो इसलिए हमने इस तरह से अलग अलग डिवाइड कर लिया है। तो अब इंडिया कहाँ पर आता है, इस लाइन के जस्ट ऊपर की तरफ, यानी कि नॉर्थ की तरफ, हमारा उत्तरी गोलार्ध जिसको बोलते हैं, ठीक है, वहां पर आता है। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है लेटीट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है जियोग्राफी जब भी पढ़ेंगे, और काफ़ी बच्चे इससे डरते भी हैं, लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग उसको अच्छे से पढ़ेंगे। चलिए, एक और एंड दो, ये दो गोले बना दिए। अर्थ है थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा अर्थ है हमारा, अलग है, है ना, आपके अपने हिसाब से देख लेना। ओके, अब इस अर्थ में होता क्या है मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ। ओके, एक तरफ है अक्षांशीय रेखा और दूसरी तरफ देशांतरीय रेखा। अब देशांतरीय रेखा है ना, हिंदी वाले समझ लीजिएगा और इंग्लिश वाले का लॉन्गिट्यूड, वो इस तरह से काम करता है। किस तरह से, इस तरह से, ये इस तरह से लाइन बन के आती है, है ना, इस तरह से एक बीच की मिडल लाइन है वो बराबर है, और ये जो जितने भी बीच में गैप दिख रहा है ना वो बराबर है। ऐसा नहीं है कि एक बड़ी लाइन हो गई एक छोटी लाइन, एग्जैक्टली बराबर है, राइट। ये हो गया लॉन्गिट्यूड। अब लैटिट्यूड क्या होगा, वो इस तरह से लाइन बनेगा, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, एक सीधी मिडल लाइन इस तरह से, इस तरह से। एग्जैक्टली एक्यूरेटली अगर आप देखेंगे ना तो जो बीच का जो एरिया है वो एकदम एकदम बराबर है, जितनी ऊपर लाइन होगी उतनी नीचे लाइन होगी। ये सारे का सारा अक्षांशीय देशांतर है। अब ये समझा कैसे जाता है तो समझ आपको मैं बताता हूँ, उसका एक चीज़ है, सिर्फ आप एग्जाम्पल को समझिएगा। अब मान लीजिए यहाँ पर इंडिया है, ठीक है, उसको हम लोग समझेंगे कैसे कि कहाँ पर है, है ना। जब भी आप एरोप्लेन की शेयर करते हैं ना, जब भी आप जाते हैं, या अभी आप बड़े हो जाएंगे जब आप एरोप्लेन पे जाएंगे, या फिर आपने कभी मूवी में देखा होगा तो एक मीटर लगा होता है एरोप्लेन पर, जहाँ पर दिखाया जाता है कि हम लोग नॉर्थन साइड में जाते हैं, साउथर्न जा रहे हैं, वो गोल गोल घूमता रहता है। तो इसका मतलब है हम लोग किसी फिक्स लोकेशन पर जाने के लिए इनका यूज़ करते हैं। आजकल आपके पास मोबाइल होता है तो आपको पता होता है नॉर्थन किस तरफ से है, क्या कहाँ जा रहे हैं। वहाँ पर भी लोकेशन में पहुँचने के लिए आपको लोकेट करना पड़ता है कि मैं इस जगह पे जा रहा हूँ, तो वहाँ पर सारी की सारी चीज़ें इसी हिसाब से होती हैं, राइट। चलिए, तो अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे मान लीजिए इंडिया है तो इंडिया के लिए क्या होगा, अब देशांतर के हिसाब से सोचना है तो ध्यान रखना ऐसे काउंट होगा देशांतर, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, यानी कि इस तरह से काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो हम लोगों को पता चलेगा देशांतर किस तरफ से, राइट। अक्षांश की बात करते हैं तो अक्षांश देखिए, मान लीजिए यहाँ पर इंडिया है और यहाँ पर अक्षांश कैसे काउंट किया जाएगा, इस तरह से, यहाँ से ऐसे ऐसे ऐसे।
यानी कि मान लीजिए अगर आपको कहीं आपका मान लीजिए यहाँ पर एक प्लॉट है, तो यहाँ से जो लाइनें जाती हैं उसी हिसाब से आप बात करोगे ना कि मेरा ना करीबन दो खेत छोड़ने के बाद मेरा प्लॉट आता है। तो इस तरह से ये क्या हो गया, ये देशांतरीय हो गया। अक्षांश में क्या होगा, इस तरह की जो लाइन होगी उससे इस तरह से काउंट करेंगे हम लोग, ठीक है। तो, तो आपको मैं समझाने वाली बात की है ना, एग्जाम्पल दिया है आप लोगों को, तो इस तरह से आपको समझना है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़े। ओके, हाईलाइटर कहाँ है, ये रहा। सो, अब यहां पर अक्षांश से कितना बोला है, अक्षांश और देशांतरीय विस्तार क्या बोला है, तो उन्होंने बोला है एट डिग्री और फोर मिनट से लगाकर thirty seven degree six minute तक अक्षांश माना है। देशांतर कितना माना है, sixty eight degree seven minute to ninety seven degree twenty seven minutes, right. तो ध्यान रखना लेटीट्यूड लेटीट्यूडिनल एंड लॉन्गिट्यूडनल ये क्या होगा, इनका एक्सटेंशन इस तरह से माना गया है at at eight degree four minute to thirty seven degree six minute and after that उससे लगाकर कहां तक sixty eight degree to seven minute to ninety seven degree twenty seven minute, है ना। ये थोड़ा आपको एक एक आंकड़ा याद रख लीजिए, एक एक मार्किंग याद रख लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाए। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है भारत का कुल एरिया कितना है, टोटल एरिया कितना है इंडिया का, तो याद रखना thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three square kilometre, right. तो कुल क्षेत्रफल होगा बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अब वर्ग किलोमीटर क्या होता है उसको मैं थोड़ा आपको आराम से समझा देता हूं, क्योंकि काफी स्टूडेंट जो मुझसे मिले हैं तो वो काफी लोग कंफ्यूज होते हैं। करीबन थर्टी परसेंट ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको पता ही नहीं होता कि वर्ग किलोमीटर और किलोमीटर में फर्क क्या है। कुछ लोग समझते हैं कि वर्ग किलोमीटर का मतलब है यहाँ से मैं यहाँ तक पहुंचा तो वो वर्ग किलोमीटर हो गया। एक्चुअली ये वर्ग किलोमीटर नहीं होता। जैसे एक से दस किलोमीटर तक पहुंचा तो ये सिर्फ किलोमीटर्स है, ना कि वर्ग किलोमीटर, यानी कि एक एग्जैक्टली फिक्स लाइन है। यहाँ से मैं अगर यहाँ पहुंचूंगा तो ये भी एक मान लीजिए दस किलोमीटर है तो ये भी वन टू टेन किलोमीटर होगा, यहाँ पे भी ये टेन किलोमीटर और यहाँ पे भी टेन किलोमीटर। बट इसका जो एरिया होता है अंदर का एरिया, ये वर्ग किलोमीटर में आता है, ध्यान रखना है, ना कि ये वाला, ये तो किलोमीटर में ही आएगा। एग्जैक्टली आप अगर सामने जा रहे हो, पीछे की तरफ आ रहे हो तो एग्जैक्टली एक ही लाइन मानी जाएगी। लेकिन अगर मान लो पूरा एरिया कवर करना है तो वह कैसा होगा, वो इस तरह से होगा कि भाई आपको पीछे का सारे के सारे काउंट करके निकलने पड़ेंगे। मान लीजिए ये मैंने पाँच किलोमीटर कवर किया, यहाँ पर दस किलोमीटर, तो ये भी पाँच किलोमीटर और दस किलोमीटर हुआ, तो टोटल वर्ग किलोमीटर कितना हो गया, ठीक है। तो इनका दोनों का मल्टीप्लाई होता है, राइट। तो ये सारा वर्ग किलोमीटर में आता है। जैसे आपके अपने प्लॉट की बात करते हो, ये सारा का सारा एक एक ब्लॉक जो है वर्ग किलोमीटर में आता है, इस तरह का पूरा का पूरा, राइट। तो सारे को जोड़कर हम लोग वर्ग किलोमीटर में बनाते हैं, राइट। तो नेक्स्ट क्या है, उत्तर से दक्षिण की तरफ। अब देखिए नॉर्थ से लगाकर साउथ की तरफ, मैं एक बार आपको मेरा टैलेंट दिखाता हूं, है ना, ध्यान से देखिएगा। यह इंडिया का मैप है, ठीक है, मुझसे अच्छा बना सके तो मुझे बताना।
ठीक है, यह इंडिया का मैप है, ठीक है, नीचे की तरफ से इस तरह से है ना। चलिए, तो ये इंडिया का मैप है, राइट। ये आपका जो पार्ट है वो नॉर्थन पार्ट है, ये साउथर्न पार्ट है, ये आप लोगों को पता है। अब ईस्ट किस तरफ है, काफी लोग कंफ्यूज होते हैं कि सबको लगता है राजस्थान की तरफ ईस्ट है, लेकिन नहीं, ईस्ट यहाँ पर है और वेस्ट इस तरफ है, राइट। ध्यान रखना इस चीजों को। तो उन्होंने बोला है कि नॉर्थ से अगर साउथ की तरफ जाएंगे तो three thousand two hundred fourteen kilometre का मार्क करेगा, है ना, इतना एरिया रहेगा। और अगर मान लीजिए पूर्व से पश्चिम की तरफ आते हैं, ईस्ट टू वेस्ट आते हैं, तो यहाँ पर कितना होगा, 2933 किलोमीटर यहाँ पर फैला होगा, राइट। ये ध्यान रखना आपको, मैं मार्क कर देता हूँ एक बार, आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए, है ना, उत्तर से दक्षिण एंड पूर्व से पश्चिम, ताकि ये मार्क हो गया, है ना। फिर आप इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको वो मार्क मिल जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, क्षेत्रफल के आधार पर। अब आपने समझ लिया कि भाई इतना बड़ा अपना राजस्थान सॉरी इंडिया है जो सेवंथ लार्जेस्ट है वर्ल्ड के अकॉर्डिंग, एरिया के अकॉर्डिंग, राइट। तो अब इसमें बड़ा राज्य कौन सा, बड़ा स्टेट कौन सा है, तो ध्यान रखना राजस्थान सबसे बड़ा स्टेट है। Rajasthan is the largest state by area, लेकिन गोवा बहुत छोटा है, है ना। ये तो आपको समझ में आ गया होगा, लोग घूमने जाते हैं ना गोवा, क्योंकि उनको पता है छोटा गोवा है तो बस दस पाँच छः दिन में घूमकर आ जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर देखिएगा, इसने तो अच्छा बनाया है, मुझसे भी अच्छा मैप है ना। चलिए अब यहाँ पर देखिए, इस तरह से ये इंडिया है, आप लोग देख सकते हैं, पूरा आपके पास मैप है। अब यहाँ पर आप लोग कुछ चीजें समझेंगे। देखिए, east, west, north and south, ठीक है। साउथ के आपको पता ही है, ठीक है, साउथ के बड़े बड़े एक्टर हैं, प्रभास हो गए वगैरह, तो इनका मतलब है वो साउथ के साइड से हैं। अपन थोड़ा नॉर्थ की तरफ आते हैं, जैसे दिल्ली वाले हो गए, राजस्थान वाले, यूपी, उत्तराखंड, ये सारे नॉर्थ की तरफ आ गए। उसके बीच में ये कर्क रेखा गुजारी गई है जो करीबन आठ स्टेट से टच होकर या उनके बीच से होकर निकलती हैं। आठ स्टेट, एट स्टेट, ध्यान रखना। ओके, तो जैसे आपने मैंने आपको बताया था कि इसका पूरा का पूरा यहां से इस कोने से लगाकर इस कोने तक, यहां से वहां तक पूरा का पूरा मिलाकर कितना जाता है, thirty two lakh eighty seven thousand six hundred two hundred sixty three वर्ग किलोमीटर। उसके अलावा नॉर्थ से अगर साउथ की तरफ आता हूं तो तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर, और अगर यहां से वहां पर जाता हूं तो कितना टोटल किलोमीटर है, दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर रहेगा। ठीक है, तो ये चीजें ध्यान रखना। <clears throat> अब देखिएगा यहां पर आप लोग को यहां पर मार्किंग की हुई है 68 डिग्री 7 मिनट।
कहाँ बताया था, 68 degree 7 minute to 97 degree 27, right. देखिए 27 मिनट है ना। अब देखिए इसको काउंटिंग किस तरह से किया गया है, तो ध्यान रखना यहां पर ये देशांतर रेखा चलती है इस तरह से, ठीक है, इस तरह से एक बराबर देशांतर रेखाएं चलती रहती हैं, लॉन्गिट्यूड जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो इन्होंने ये काउंट किया था कि यहां पर 68 डिग्री आता है 7 मिनट के साथ, ठीक है। तो ऐसे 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 काउंट करते यहाँ पर जाएंगे ना इस कोने तक, तो 97 डिग्री 2 मिनट तक पहुंच जाएगा, ठीक है। ये देशांतर का काउंट कर दिया उन्होंने हर एक लाइन के बाद, क्योंकि उनको पता है हर एक लाइन के बाद में कितना मेजरमेंट कर रखा है, राइट। यहाँ पर आपको चीजें समझ में आई। चलिए, और अब अक्षांश को दिखाना का जरूरत तो नहीं है ना मुझे, क्योंकि अक्षांश किस तरह से होगी आप सबको पता होना चाहिए। इस तरह से यहाँ से यहाँ पे 37 डिग्री 6 मिनट है, इस तरह से यहाँ पर मार्क किया जाता है कि भाई कितना जाएगा, कितना जाएगा, कितना जाएगा, कितना जाएगा, फिर 8 डिग्री 4 मिनट। अब उल्टा क्यों है तो ध्यान रखना, इसके जो इंडिया है ना बीच से ऊपर की तरफ है, यानी कि जो भूमध्य रेखा जो गुजरती है, है ना, जो मिडल लाइन गुजरती है उसके ऊपर की तरफ है। तो यहाँ पर 8 डिग्री हो गया 4 मिनट के साथ, ऐसे करते 9 10 11 12 ऐसे चलते चलते 37 डिग्री के आ, आ जाएगा आसपास, 6 मिनट के आसपास, है ना। तो ये हो गया अक्षांश से। उसके अलावा आप लोगों को समझना होगा यहाँ पर अरब सागर है, काफी लोग समझते नहीं है। अरेबियन सी जो सागर है यहाँ पर है, और बंगाल की खाड़ी यहाँ पे, बे ऑफ बंगाल इस तरफ है, जहां पे बांग्लादेश उसके जस्ट नीचे बंगाल, ठीक है। अंडमान निकोबार। अब इंदिरा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। इंदिरा पॉइंट यहाँ पर इंडिया के सबसे नीचे वाला जो कोना है ना, यहाँ पर ये इंदिरा पॉइंट आता है, यानी कि यहाँ तक अपना ही राज है, है ना। यहाँ पर इंडिया का जो है सरकार चलती है, यानी कि इंडिया का सिक्का चलता है, राइट। और इंदिरा कोल कहाँ है, ऊपर की तरफ, ठीक है। इंदिरा पॉइंट नीचे की तरफ, इंदिरा कोल ऊपर की तरफ, ये सारी चीजें हो गई। चलिए आगे की सारे पॉइंट मैं आगे आपको बताता रहूंगा कि कौन कौन सा एरिया टच होता है इंडिया के साथ, कितना समुद्र के साथ किलोमीटर है। जैसे इन्होंने बोला है कि समुद्र के साथ किलोमीटर कितना है, थोड़ा सा आपको समझाता चलता हूँ ताकि आप लोगों को सब सिर्फ चीजें समझ में आ जाए, एग्जैक्टली जैसा पॉइंट है वैसा। देखिएगा, इसने बोला समुद्र तट की लंबाई कितनी है, तो समुद्र तट का मतलब कहाँ है, जहां जहां एरिया समुद्र से लगता है ना, वो सारा का सारा एरिया किसमें आएगा, समुद्र तट के अकॉर्डिंग आएगा, है ना। समझाता हूँ, देखिए यहाँ पर समुद्र कहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से, ठीक है, ये समंदर होता है इधर से, यहाँ पर सारा का सारा तट रेखाएं हैं हमारी, ओके। तो जो ग्रीन एरिया दिख रहा है वो हमारी समुद्र तट की लंबाई है, राइट। तो कितनी है, 7517 किलोमीटर है, राइट, ध्यान रखना। अब ये ये भी जो है मार्क होता है इसके साथ। अब यहाँ पर अगर किसी ने बोल ले कि मेन जो जगह है, जैसे ये वाला जो है मेन बोला जाता है, मुख्य भूमि जो मेन एरिया है उसकी तट रेखा कितनी है, तो ध्यान रखना यहां से लगाकर यहां तक वो आता है 6200 किलोमीटर, और ये जो है एडिशनल है, ये इंडिया से जुड़ा हुआ नहीं है बट पार्ट इंडिया का ही है, राइट। तो ध्यान रखना। नीचे की तरफ हिंद महासागर आ जाता है, इस तरह से आप लोग समझ सकते हो। उसके अलावा अगर आपसे बात करें कि जमीन का एरिया कितना है तो उसको पिंक से हम लोग डिवाइड करते हैं, पॉइंट करते हैं। यहाँ से लगाकर ये घूमते हुए इस तरफ से ये पहुंचता है समुद्र की तरफ, राइट, यहाँ तक। तो ये पूरा एरिया कितना, सॉरी यहाँ तक भी नहीं है ना, ये यहाँ तक, ओके, यहाँ से लगाकर यहाँ तक कितना है, तो ध्यान रखना 15,200 किलोमीटर है, राइट। ये समझ में आया आपको, ध्यान रखना इन चीजों को। चलिए <clears throat> आगे बढ़े। चलिए अब देखिए, अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो क्या है, आगे बढ़े। नेक्स्ट आता है भारत विश्व के कुल क्षेत्रफल का। अब जैसे हमने बोला कि सेवंथ लार्जेस्ट कंट्री है अपनी, राइट। सो अब हम कितना पार्ट रखते हैं पूरे वर्ल्ड का, तो ध्यान रखना कुल क्षेत्रफल का, अगर पूरे वर्ल्ड का क्षेत्रफल एरिया मिला दिया जाए उसका हम करीबन यूज करते हैं, हमारे इंडिया में है 2.43%, राइट। तो ध्यान रखना India occupies two point four three percentage of the total area of the world, जबकि हमारी जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, आप लोगों को पता है हम लोग वर्ल्ड में सबसे फर्स्ट नंबर पर हैं। तो कुल जनसंख्या पूरे विश्व की हम लोग जनसंख्या कितनी लेकर बैठे हैं, 17.5%, while its population is 17.5% of the total world population. चलिए, the length of the coast line of India, जैसे मैंने बोला तटीय रेखा है ना, तो देखिए कुछ पॉइंट्स तो रह ही जाते हैं, ध्यान रखना। तो seventy five, sorry, seven thousand five hundred sixteen point six kilometre ये इन्होंने बोला कोस्ट लाइन का एरिया है अपना। समुद्र तट की लंबाई कितनी है, ये इतनी है। जबकि मुख्य भूमि जैसे मैंने आपको बोला है, ठीक है, वो कितना है, सिक्स, सिक्सटी वन थाउजेंड के आसपास, सॉरी सिक्सटी वन हंड्रेड के आसपास। तो मेनलैंड जो कोस्ट लाइन के अलावा है हमारे पास वो इतनी है। चलिए, जबकि मुख्य भूमि की जो तटीय रेखा है इकसठ सौ यानी कि छह हजार एक सौ किलोमीटर है। भारतीय राज्य में गुजरात राज्य की तट रेखा सर्वाधिक लंबी है, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। Gujarat state has the longest coast line, जो कितनी है, सिक्सटीन हंड्रेड किलोमीटर है, यानी कि सोलह सौ किलोमीटर है, सर्वाधिक लंबी है, ठीक है, लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन। भारत के कुल नौ राज्य कहाँ मिलते हैं, समुद्री तट रेखा से लगे हुए हैं। और total nine states of India are adjacent to the sea coast line, यानी कि समुद्र के तट से ये लगी हुई जो जगह है वो कितनी है, नौ राज्य आते हैं। जैसे यहाँ पर इस कोने से लगाकर यहाँ तक आएंगे तो नाइन स्टेट मिल जाते हैं, ध्यान रखना है ना। और आगे की बात करें चलिए अभी यहाँ पे गुजरात की बात हुई है, गुजरात तट रेखा सर्वाधिक लंबाई है। गुजरात कहाँ पर है आपका? ये रहा गुजरात, ये Gujarat, right. Okay, next point, next point क्या उठाते हैं, इसमें तो है ही नहीं, आगे बढ़ते हैं। Okay, the southern most point of India is Indira point. जैसे मैंने बताया था लास्ट वाला पॉइंट इंदिरा पॉइंट है अपना, है ना, दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट आता है, जो निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। कहाँ है? Located in the Nicobar Nicobar Island, which was earlier known as क्या बोला जाता था? पिग्मेलियन पॉइंट्स बोला जाता था। पिग्मेलियन पॉइंट पहले बोला जाता था, अब इसको चेंज कर दिया गया है, अब इसका नाम इंदिरा पॉइंट है। ओके, भारत का सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा खोल माना जाता है, जम्मू कश्मीर राज्य में आता है, ध्यान रखना, राइट। जबकि पश्चिमी बिंदु सर क्रिक गुजरात में आता है, वह पूर्वी बिंदु वलांगू अरुणाचल प्रदेश में आता है, ध्यान रखना इन चीजों को, ठीक है। तो ये चीजें हैं, ठीक है। नॉर्थन कौन सा हो गया? इंदिरा कोल्स हो गया, है ना, जो स्टेट जम्मू एंड कश्मीर में है। और वेस्टर्न पॉइंट किस में आ जाता है? वेस्टर्न का पता था गुजरात की तरफ कोना, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया सरक्रिक एंड ईस्टर्न पॉइंट क्या हो गया? वलांगू हो गया, जो अरुणाचल प्रदेश में है। यानी कि सबसे कोना वाला इस तरह का एरिया अरुणाचल प्रदेश आता है, इधर आता है गुजरात, सॉरी गुजरात ए जी, ऊपर आता है जम्मू एंड कश्मीर जे, और यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। इस तरह से है पार्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं, जहां अंडरलाइन कर रहा हूं वो उसको याद रख लीजिएगा आप लोग। चलिए आगे बात करते हैं, भारत की सीमाएं कुल कितने देश से लगती हैं? तो सेवन कंट्रीज से हम लोग मिले हुए हैं, यानी कि सेवन कंट्रीज अपने पड़ोसी हैं, और total of seven countries border India. अब कौन कौन सा है, चलिए काउंट करते हैं, स्टार्टिंग से काउंट करें। ओके ओके, नंबर फर्स्ट, अब बात करते हैं अपना ही, अपने से अलग हुआ पाकिस्तान, ठीक है। ये यहाँ पर पूरा एरिया कवर करता है, यहाँ पर यहाँ से लगाकर गुजरात तक, जम्मू कश्मीर से गुजरात तक, जम्मू कश्मीर का कुछ एरिया नंबर फर्स्ट हो गया पाकिस्तान, नंबर सेकंड हो गया अफगानिस्तान के लगता है। फिर यहां से यानी कि जम्मू कश्मीर से लगाकर यहां तक अरुणाचल प्रदेश तक, ठीक है, ये पूरा का पूरा चाइना कवर कर लेता है। उसके अलावा यहां से लगाकर यहां तक जान यानी कि उत्तरा उत्तरा उत्तराखंड से लगाकर, ठीक है, यहां तक ये सारा कवर कर लेता है नेपाल, नंबर फोर। यहां पर देखो भूटान अब चाइना का ही एरिया है, लेकिन पहले भूटान को अलग माना जाता था, राइट। तो यहां पर हो गया फाइव नंबर भूटान, ठीक है। उसके अलावा यहां पर जाने के बाद चाइना के ये जो कॉर्नर खत्म होने के बाद म्यांमार यहां से लगाकर यहां पर आता है, जो एग्जैक्टली उसके करीब है, ठीक है। और यहां पर आ जाता है सेवन नंबर पर बांग्लादेश। तो ये हो गया जो सीमाओं के बिल्कुल करीब है, चिपके हुए हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो श्रीलंका है वो भी इसके पास में आता है, ध्यान रखना। लेकिन श्रीलंका का और इंडिया का जो जो एरिया है वो आपस में चिपका हुआ नहीं है ना, एग्जैक्टली पास में आ, वो कहते हैं ना मिलता हुआ नहीं है, वो थोड़ा सा हटकर है। तो श्रीलंका हमारा पड़ोसी देश है, राइट, ध्यान रखना, नेबर है, पर उसकी जो लाइन है वो हमसे टच नहीं करती है, ठीक है। तो बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान, ये सेवन कंट्रीज हो गई। चलिए, भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किसके साथ मिलती है? बांग्लादेश के साथ मिलती है, ध्यान रखना। India longest land border in with Bangladesh. And shorten किसके साथ मिलती है? अफगानिस्तान के साथ मिलती है। ये रहा अफगानिस्तान यहाँ पर, जैसे मैंने बोला इतना सा एरिया, और उसके अलावा ये रहा अपना आ, क्या कहते हैं बांग्लादेश, ये इतना बड़ा एरिया लगता है इसके साथ, राइट। चलिए नेक्स्ट आगे की बात करते हैं। <clears throat> भारत और अफगानिस्तान की अब बात कर लेते हैं कितना कितना किलोमीटर है। तो भारत अफगानिस्तान के बीच में अठारह सौ छिन्नू में, ठीक है, यानी कि आ, बात करते हैं कि अब इनके जो देश हैं उनके बीच बीच में कितने सॉरी किस लाइन को क्या बोला जाता है, क्योंकि हर एक लाइन को तो कुछ कुछ मीन होगा। जैसे इंडिया पाकिस्तान के बीच के बॉर्डर को क्या बोला जाता है, इसके बॉर्डर को क्या बोला जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो यहाँ पे छोटी लाइन मिलती है भारत और अफगानिस्तान की, उसको करीबन 1896 में इसको बनाया गया था सर डुरंड के द्वारा, है ना, सीमा रेखा का निर्धारण किया गया था। परंतु वर्तमान में ये रेखा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा बनती है, है ना। तथा भारत एवं पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा 15 अगस्त 1947 में बनाई गई थी। देखिए सर डुरंड जो रेखा है वो पहले क्या होता था कि ये जो रेखा दिख रही है ना आपको, यहाँ से लगाकर यहाँ तक, ये जो बीच का जो एरिया दिख रहा है ना आपको, ये वाला, ये सर डुरंड जो थे उन्होंने इसको बनाया था, एक ब्रिटिशर थे, उन्होंने इसको बनाया था, जिसकी वजह से ये जो एरिया है ऊपर वाला थोड़ा सा इंडिया के साथ मिल रहा है, उसको सर डुरंड रेखा बोलते हैं, जो इंडिया से उनके साथ। बट पाकिस्तान वापस जो है, सॉरी 1947 के बाद में पाकिस्तान अलग हो गया था, तो ये जो रेखा अब पाकिस्तान में ज़्यादा लगती है, इंडिया के साथ कम लगती है। उसके बाद में जब पाकिस्तान अलग हुआ तो हमने एक और रेखा बनाई थी जिसे बोला जाता है रेड क्लिफ रेखा, जो 15 अगस्त 1947 के टाइम में इसको मान्यता दी गई थी। The boundary line between India and Pakistan was determined by Sir Durand 19 sorry 1896 में, but at the present line form forms the boundary line between Afghanistan and Pakistan and between India and Pakistan. ये कौन सी है? रेड क्लिफ लाइन है, जो वैलिड हुआ था अगस्त 15 1947। चलिए यहाँ तक यही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही एग्जाम में अभी तक पूछे गए हैं, है ना, इंडिया पाकिस्तान ये सारी चीजें। नेक्स्ट आता है the standard time of India is considered to be 82 degree, वो भी east longitude line passing through Naini near Allahabad. ठीक है, ध्यान रखना, भारत का मानक समय इलाहाबाद के निकट नैनी नाम की एक जगह है जहां गुजरने वाली 82 डिग्री पूर्व देशांतर रेखा को माना गया है। ध्यान रखना, पूर्व देशांतर। अब देशांतर जैसे मैंने बताया ना आपको, लॉन्गिट्यूड किस तरह से बताया, इस तरह से मान्य होगा, है ना। तो ये बोला पूर्व की तरफ ये जो जगह है वहां पर 82 डिग्री है, वहां पर का जो टाइम है उसको पूरे कंट्री में उसको बना टाइम के हिसाब से दिखाया जाता है। यानी कि जैसे मेरे घड़ी में अगर पाँच बज के पंद्रह मिनट हुए तो आप लोगों के भी घड़ी पाँच बज के पंद्रह मिनट होगा। तो ये एग्जैक्टली फिक्स कर रखा है, ध्यान रखना। जो भारत के पांच राज्यों, अब ये आ, कितना मान पांच राज्यों के होकर ऊपर गुजरता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये कौन कौन सा आता है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश से होकर ये गुजरती है, ठीक है, ध्यान रखना। तो विच पासेस, जो ये हम लोग बात कर रहे हैं ना, ठीक है, स्टैंडर्ड टाइम की जो लाइन की पीरियड की बात करते हैं वो किस किस के स्टेट पर होता है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश, यहाँ से होकर ये जो है आ, गुजरती है, ध्यान रखना 82 डिग्री की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, अब हम जो है किस जगह पर एग्जैक्टली लोकेट हैं, तो ध्यान रखना यहाँ पर बोला जाता है कि हम लोग ट्वेंटी थ्री एंड हाफ डिग्री पर है, ध्यान रखना, यानी साढ़े तेईस डिग्री, और वो भी कौन सा, अरे क्या हो गया, ओके ट्वेंटी थ्री डिग्री है ना, उत्तरी अक्षांश अर्थात कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों में, जिनमें राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है, ध्यान रखना, है ना। मतलब जो ये जो एरिया है वो एग्जैक्टली कर्क रेखा के आस, जो कर्क रेखा है हमारे इंडिया के बीच से होकर निकल रहा है इस तरह से, ठीक है। तो ये कहाँ पर आता है? साढ़े तेईस डिग्री के आसपास आता है, है ना। ये Tropic of Cancer passes through eight state, कहाँ कितने स्टेट से? एट स्टेट, कौन कौन से, चलिए काउंट करते हैं। फर्स्ट गुजरात, है ना, फिर राजस्थान का एरिया, मध्य प्रदेश, है ना, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, मिजोर एक आता है मिजोरम एंड त्रिपुरा, राइट। ये यहां से होकर गुजरता है, तो ये एट स्टेट हो गए, राइट, ओके। विषुवत रेखा दक्षिणी भारत के त्रिवेंद्रम से होकर गुजरती है। The equator passes through Trivandrum in South India, ठीक है, ध्यान रखना, इस कोने से होकर एकदम गुजरता है, बहुत पास से, ठीक है। तो ध्यान रखना, विषुवत रेखा दक्षिणी भारत के त्रिवेंद्रम से होकर गुजरती है, ठीक है, ध्यान रखना, Trivandrum in South India. Okay, अब बात करते हैं कि पड़ोसी देश के पास में हमारी कितनी कितनी सीमा है, वो हम लोगों को थोड़ा पीछे रह गया था, उसको अब लोग हम लोग कवर कर देंगे आ, इस स्पेस है, ठीक है। पड़ोसी देश सबसे पहले बात करते हैं अफगानिस्तान के। हमारे साथ हमें सबसे छोटी रेखा निकलती है, वो अफगानिस्तान से कितनी है, हमारी सीमा कितनी है, 106 किलोमीटर, राइट। उसके बाद में यहाँ पर कितने राज्य से टच होकर जाती है, तो एक वो भी अब लद्दाख है, ना कि जम्मू कश्मीर, ध्यान रखना, लद्दाख एंड जम्मू कश्मीर अलग अलग हो चुके हैं, तो वो अब लद्दाख का एरिया है। नेक्स्ट अब बात करते हैं सबसे ज्यादा किसके साथ लगती है, बांग्लादेश के साथ। ऐसा उल्टा है, ध्यान रखना, बांग्लादेश के साथ चार हजार नाइनटी सिक्स पॉइंट सेवन किलोमीटर लगती है, जिसमें फाइव स्टेट आते हैं। कौन कौन से, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, राइट। फिर हम चाइना की बात करते हैं, चाइना के साथ हमें 3488 किलोमीटर होता है, जो फाइव स्टेट से होकर निकलती है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश एंड लद्दाख। फिर पाकिस्तान की बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट यही रहता है क्योंकि हर बार पूछा जाता है, 3323 किलोमीटर पड़ता है, इसमें फाइव स्टेट्स में भी आते हैं, जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात एंड लद्दाख। लद्दाख अब आ गया, ध्यान रखना। नेपाल सत्रह सौ इक्यावन, सेवनटीन फिफ्टी वन, फाइव स्टेट यहां पे भी लगते हैं, उत्तराखंड, यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल एंड सिक्किम। म्यांमार की बात करें जो पूर्व की तरफ है 1643, उसमें फोर स्टेट लिखते हैं, अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर एंड मिजोरम। भूटान की बात करते हैं, अब जो चाइना का एरिया बन चुका है वो है 699 किलोमीटर, फोर स्टेट्स यहाँ पे भी लगते हैं, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, आसाम एंड अरुणाचल प्रदेश। तो इस तरह से यह है, ठीक है। आज की क्लास में बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ ली है, आप लोगों के दिमाग में भी बाहर बढ़ गया होगा। सो यहाँ तक आपकी क्लास एंड कर लेते हैं, क्योंकि आप लोगों को भी अभी समझ में टाइम लगेगा, थोड़ा सा आपको पढ़ना पड़ेगा अगर आप इन टॉपिक से हटकर बात करते हैं या आपने ये टॉपिक काफ़ी टाइम पहले पढ़े होंगे तो। सो, कैसी रही क्लास कमेंट करके ज़रूर बताना, और एंजॉय आया होगा, अगर नहीं आया तो फिर हम लोग कुछ और भी नया करेंगे, राइट। लेकिन मुझे उम्मीद है और होप यही रखते हैं कि आप अच्छा कमेंट करेंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट खुला है, तो कमेंट आप वहाँ पे कर सकते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट क्लास में हम लोग आपको जल्दी ही मिलेंगे, तब तक हंसते रहिए, खुश रहिए और जय अकेडमी के साथ पढ़ते रहिए। Thank you very much.